नमस्कार, Bihar Tak में आपका स्वागत है। सफलता का स्वाद तो वैसे मीठा होता ही है, लेकिन घनघोर असफलता के बाद अगर आपको सफलता मिलती है तो उसके स्वाद की तुलना नहीं की जा सकती है। वैसे ही एक शख्स से मैं मिलाने बैठा हूं यहाँ पे, हमारे स्टूडियो में आए हैं संतोष कुमार मिश्र, जो कि घनघोर असफलता इन्होंने पाई है। बहुत सारी परीक्षाओं में ये फेल हुए हैं, लेकिन आज ये सफल हैं, एक सफल व्यक्ति हैं और माइक्रोसॉफ्ट जैसी कंपनी में काम करते हैं। स्कूल में भी फेल किया इन्होंने, जितने एंट्रेंस एग्जाम होते हैं इंजीनियरिंग के उसमें फेल हुए, रेलवे में फेल हुए, नेवी में फेल हुए, लेकिन अंततः इनको सफलता मिली। कहने का मतलब यह है कि अगर निरंतर मेहनत की जाए तो सफलता जरूर मिलती है। अगर आप मेहनत करेंगे तो कहीं ना कहीं सफलता जरूर मिलती है। और इनकी कहानी हम इसलिए नहीं ले रहे हैं कि ये उनको काफी अच्छा पैकेज मिल रहा है और ये कई जगह लोगों ने काफी इसे पसंद किया है। लिंक्ड इन डॉट कॉम एक जॉब पोर्टल है, उसमें उसमें इन्होंने अपनी कहानी डाली और कहानी को इतना ज़्यादा पसंद किया जाने लगा कि बहुत सारे जो न्यूज़ पोर्टल्स हैं उसमें इनकी कहानी आई है।
जॉब पोर्टल है,
तो हमने सोचा कि Bihar Tak के माध्यम से उन बच्चों से, वो उन नौजवानों को एक प्रेरणा दे जो शुरुआती असफलता को मानकर चुपचाप बैठ जाते हैं, हाथ पर हाथ धरे बैठे रहते हैं और आगे के लिए कोशिश नहीं करते हैं। तो ये कोशिश करने के लिए उनको इनकी तरफ देखनी चाहिए, संतोष कुमार मिश्र की तरफ, कि ये कैसे इतनी असफलता के बावजूद ये थके नहीं और डटे रहे और मेहनत करते रहे और अपनी मंजिल को इन्होंने पाया है। तो बहुत बहुत स्वागत है आपका Bihar Tak के स्टूडियो में। ये बताइए कि आप स्कूल में भी फेल करते रहे और उसके बाद बहुत सारी परीक्षाओं में आपने फेल किया, जैसे हमने जिक्र किया, तो ये अंदर से कहाँ से आता था कि भाई नहीं नहीं हमको कुछ करना है, कुछ करना है?
फर्स्ट ऑफ ऑल आज तक और आपको धन्यवाद कि आपने शो पे इनवाइट किया, थैंक यू सो मच उसके लिए। तो देखिए सर, फेलियर मुझे शुरू से ही मिली है ना। तो ऐसा था कि मैं जहां से बिलोंग करता हूँ, बिहार के गांव से बिलोंग करता हूँ, जहां पे लाइट नहीं थी और कुछ नहीं था, हिंदी मीडियम पढ़ाई किया और एज ए फार्मर किसान, किसानी के साथ साथ पढ़ाई भी करते थे। तो शुरू से लेकर थर्ड क्लास से लेकर आठवीं क्लास तक हम फेल होते रहे और मेरी स्कूलिंग थर्ड क्लास से स्टार्ट हुई, तो शुरू से फेल होते रहे। तो ना ही घर से, घर पे वालों, घर वालों को एक्सपेक्टेशन था मेरे से, कुछ भी नहीं था। तो सर फेल होने की आदत मुझे शुरू से ही लग गई। तो मुझे ऐसा लगा, और घर गांव में क्या होता है बिहार में, क्योंकि मैं अकेला लड़का था सर, तो जनरली एक ट्रेडिशन है कि गलत नाम से बुलाते हैं अकेले लड़के को ताकि ज्यादा दिन जिंदा रहेगा। तो मुझे गांव में इसी गलत नाम रख दिया गया, तो हर कोई चिढ़ाते थे। तो मुझे लगा कुछ तो कर, मोहखा रख दिया नाम मेरा, जो कि मूर्ख मतलब उसको बोलते हैं।
क्या नाम रख दिया?
तो पापा ही जानबूझ के रखे थे ताकि ज्यादा दिन जिंदा रहने के लिए, बट उसको लोगों ने गलत फायदा उठा लिया।
हाँ, आप इकलौते बेटे थे तो आपको ज्यादा तो मूर्ख मतलब
जी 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 सर, जी सर, हाँ बोलने लगे सब। तो ऐसा होता जैसे मैं छोटी सी गलती करता था, सेम गलती कोई बच्चा करे दूसरा बच्चा कुछ नहीं बोलते थे, मेरे को बोलते थे कि सच में तेरा नाम मोहखा रखा गया है इसीलिए तुम यही है। तो एक होता है सर कि मुझे बहुत अंदर चिढ़ मचती थी, कुछ करना है, कुछ करना है। तो एक होता है ना कि इन्फिनाइट मतलब लगता है मैं जी जान लगा के 24 में 24 घंटा मेहनत करूं ताकि कुछ ना कुछ लोगों को दिखाऊं आज। और सच बताऊं मुझे 15 साल लगे, 10वीं बाद 15 साल लगा, लेकिन दिखा दिया मेरा माइक्रोसॉफ्ट जब सिलेक्शन हुआ तो होता है जब बचपन में जब मोखा बोलते थे सब घर वाले चिढ़ते थे, मेरी बहन सब चिढ़ते थे, क्यों बोलते हो? मैं बोलता था एक दिन टाइम आएगा यही लोग मेरा नाम संतोष बुलाएंगे और फख्र से बुलाएंगे, इनको शर्म आएगी मेरे मोखा बुलाने में, फख्र से बुलाएंगे संतोष। 15 साल बहुत ज्यादा सर, मतलब मुझे कहीं भी समाज में खड़ा नहीं होने दिया जाता, कहीं भी बोल नहीं सकता था मैं, क्योंकि ऐसे बुलाया था, क्योंकि मेरा हक ही नहीं था बोलने का ऐसा सर।
तो उस समय जब बोलते होंगे तो लोग हंसते भी होंगे।
तो बहुत बार फेलियर हुआ, लेकिन ये चीज था कि मुझे कुछ करना है, मैं अपने अंदर मुझे पता था ठीक है दुनिया क्या बुला रही है मुझे नहीं पता, बट मैं क्या हूं मैं जानता हूं और मेरी डेस्टिनेशन क्या है मैं जानता हूं। तो एक एक डेस्टिनेशन, और मैं कभी सर गोल फिक्स नहीं रखा, मुझे यहां पाना है। मुझे लगा कि पहले मेरा गोल इन्फिनाइट है, मैं यहां जाता हूं, शॉर्ट टर्म गोल सेट किया कि यहां जाता हूं, फिर वहां के बाद गोल सेट किया और उसके बाद आगे बढ़ते रहे। और उसे मेरी, मेरी मंजिल जो है, मुझे कभी हमेशा जब भी गोल सेट किया उसको मैं थोड़े दिन पा लिया तो मुझे लगा अब क्या, तो फिर से मैं गोल सेट किया, ऐसे ऐसे करके सफलता मिलती गई।
लेकिन एक बात आपने जो कही कि बिहार के जिस गांव, बिहार से हम सब आते हैं तो और बिहार में बहुत सारे टॉपर भी होते हैं, उसी गांव से निकलते हैं और आईएएस, आईपीएस, इंजीनियरिंग में आप देख लीजिए आईआईटी से लेके सब तमाम जगह पर बहुत सारे बच्चे क्वालिफाई करते हैं, ऐसी बात नहीं है।
जी सर, जी सर, जी सर,
लेकिन आपने, आपको उस समय असफलता मिली तो आपका, आपने कहा कि बिजली नहीं थी और बहुत सारी सुविधाएं नहीं थी, हो सकता है ये कारण रहा हो, लेकिन बहुत सारे लोगों के लिए ये कारण नहीं है जिसमें मेधा है, जो मेधावी है वो कहीं ना कहीं से किसी ना किसी तरीके से निकल जाता है। लेकिन आपके केस में कुछ हमको ये लग रहा है कि आप जो है शुरू में इतने असफल हुए, इतने लोगों की प्रताड़ना आपने सही, उसके बावजूद आपके अंदर एक आत्मविश्वास, एक महत्वाकांक्षा पैदा हुई, तो निश्चित तौर पर ये काबिले तारीफ है।
जी सर, जी सर, जी सर,
ये आ, मैं इस बात को मानता हूं कि बहुत सारे लोग एक सफल, एक सफलता मिलती है, दो मिलती है, तीसरे तक जाते जाते वो हताश हो जाते हैं और उन्होंने वो कोशिश करना ही छोड़ देते हैं। तो ऐसे लोगों को प्रेरणा मिले, इसके लिए आपने क्या, मतलब आपके मन में केवल वो जो आपका नाम था मूर्ख, उसकी वजह से था कि और कोई कारण?
नहीं, और भी था सर। पहली बात की सर, जो, जो भी मैं पढ़ाई करता था, जो भी सब्जेक्ट पढ़ता था, तो शुरू से 8वीं क्लास तक मैं इसलिए फेल नहीं हुआ कि मुझे, मैं पढ़ाई नहीं करता था, इसलिए फेल हुआ कि मैं जो पढ़ाई करता था ना सर, हर चीज में रिलेट करने की कोशिश करता था। जैसे तारे जमीन मूवी है ना, तो उसमें क्या वो बच्चा क्या करता है, पढ़ता है तो रिलेट करता है, उसके माइंड में घूमने लगती चीजें। तो मुझे 8वीं क्लास में वो समझ में नहीं आती, लेकिन 9वीं के बाद मुझे समझ में आना चालू हुआ सर।
तो ऐसा था कि मैं जो चीज पढ़ता था ना, तो इसलिए मैं नहीं पढ़ता था कि मुझे टॉप करना है या कुछ नंबर लाना है पास हो जाऊं। मुझे इसलिए पढ़ना था कि यार क्यों बना है, फिजिक्स क्यों आया, केमिस्ट्री क्यों आया, किस डेप्थ में जाकर पढ़ता था सर, एकदम गहराई तक।
गहराई तक जाने।
और उसमें बहुत बार हुआ सर, शॉर्ट टर्म फेलियर मुझे मिले, गहराई में गया, कभी फेल हुआ क्लास में, क्योंकि मैं सिलेबस को प्रिपेयर ही नहीं कर पाता टाइम पे। लेकिन सर मुझे पता था कि जैसे होता है ना कि छोटे जो आम के पेड़ या कोई पेड़ होते हैं, छोटे में मोजर जो आता है तोड़ देते हैं, ताकि बड़ा जो दो साल बाद ही पेड़ होगा ना, जो आम आएगा बहुत स्वादिष्ट आएगा। तो शॉर्ट टर्म बहुत फेलियर मिला, तो उसको मैंने पर्सनली नहीं लिया, लेकिन उसके बाद मैं डेप्थ में पढ़ते रहा, पढ़ते रहा, तो मुझे पता है सक्सेस एक दिन जरूर मिलेगी। लेकिन
लेकिन बुद्धि आपकी कुशाग्र थी, इसमें कोई दो राय नहीं है। भले आप जो अभी परीक्षा का पैटर्न है उसमें आप सेट नहीं कर पा रहे हो, वो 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 भी एक कई फिल्मों के जरिए बताया भी गया, जैसे तारे जमीन में हो गया, थ्री इडियट्स में भी ये चीजें आप लोगों ने देखा होगा आपने। तो कहने का मतलब कि सफलता आपको अब मिली है, अब आपको कैसा लग रहा है? अब गांव के में जाते हैं, पर समाज में जाते हैं तो क्या लोग बोलते हैं?
आ, सच बताऊं सर, सफलता मिली, अब समाज में बहुत प्राउड फील करते हैं मेरे ऊपर। और सब एक टाइम था सर, एक टाइम था कि जब मैं टेंथ बाद आया यहाँ पे, तो मेरे मेरे गांव के दो तीन बच्चे और भी आए मेरे साथ, तो धीरे धीरे उनके घर वालों ने मेरे साथ छुड़ा दिया कि इसके साथ मत रहो, तुम ही मोखा हो जाओगे, राइट। लेकिन आज के डेट में सर होता ना, मतलब लोग बोलते थे इसके साथ नहीं, आज के डेट में सर मेरा एग्जाम्पल देते हैं कि तुम कुछ भी करो संतोष जैसा बनना है, संतोष अगर मोखा होकर इतना कर सकता है तो तुम क्यों नहीं कर सकते हो। तो वहीं से कहते हैं सिक्के के दो पहलू, टर्न डाउन हो गई। और मुझे विश्वास नहीं, मेरे घर वाला किसी विश्वास नहीं होता है। और सच बताऊं, जब मेरी सब इतनी असफलता के बाद जब मेरी ऑल इंडिया टॉप फोर्थ रैंक आया था एमसी एंट्रेंस में सर, तो सर जब मैं ट्रॉफी कोचिंग वाले से मुझे अवार्ड मिला सर, मैं जब घर पे लेकर अवार्ड किया तो मेरे पापा को विश्वास ही नहीं तुम अवार्ड ले सकते, ये फोर्थ रैंक तुम्हारा आ ही नहीं सकता है। तो उन्होंने बोला तुम खरीदे हो कहीं ना कहीं से। फिर मेरी न्यूज पे फोटो आई सब आई, तो मुझे उनको विश्वास हुआ। और सर सच बताऊं, अभी थोड़े दिन पहले तक उनको विश्वास नहीं, मैं माइक्रोसॉफ्ट जॉब करता हूँ। इनफैक्ट मेरे गांव में भी कुछ लोग जलते भी है ना, क्योंकि कुछ लोग अप्रिशिएट करते हैं, कुछ लोग जलते भी है कि इस, इस लड़के का माइक्रोसॉफ्ट हो ही नहीं सकता, संभव ही नहीं माइक्रोसॉफ्ट हो सकता है। लेकिन धीरे धीरे में भी उनको विश्वास हो जाएगा अभी। तो सर एक होता है ना मिराइकल है, मतलब गांव वालों के लिए मिराइकल है। बट मैं सर उसके बाद मैं गांव के बहुत सारे बच्चों को हेल्प किया, बहुत सारे बच्चों को मदद किया। और जैसे मैंने बीटेक नहीं किया हूं सर, जैसे बीटेक में मेरी सात लाख बीस हजार रैंक
वही हम पूछना चाह रहे थे कि आप जो है इंजीनियरिंग पढ़ाई करने के लिए जो एंट्रेंस टेस्ट होता है उसमें पास ही नहीं हुआ, तो माइक्रोसॉफ्ट कैसे पहुंच गया?
हाँ सर, बहुत अच्छा क्वेश्चन है सर। तो उसमें क्या हुआ, जब मैं पास नहीं हुआ तो मुझे किसी एग्जाम में कुछ बहुत बहुत खराब रैंक था। तो उस समय मेरा चूंकि अकेला भाई था, मेरा कोई गॉड फादर नहीं था, ना ही कोई अंकल का बेटा, कोई ना कोई था ही नहीं जो बता सके क्या करना है। तो मैं घर पे चला गया। तो आठ महीने बैठा तो घर पे पापा ने जबरदस्ती मेरा बीसीए में एडमिशन डिस्टेंस में करा दिया। और कैसे कैसे मैं पढ़ाई किया, फिर पता था डिस्टेंस की कोई वैल्यू ही नहीं है, कोई एग्जाम में बैठ बैठ मैं तो कैसे कैसे मैं करके फिर फर्स्ट टाइम जब एग्जाम दिया तो फेल हो गया। बट दूसरे टाइम एग्जाम में अठारह बीस घंटा मेहनत कर मेरे all India fourth rank fifth rank ऐसे ही मेरा ऑल इंडिया में आया। तो सर बीसीए नहीं, बीटेक नहीं करके भी आप माइक्रोसॉफ्ट जा सकते हैं, वो है कि बीसीए एमसीए करके। तो बीसीए किया मैंने, ठीक है बीसीए टाइम तो मुझे बहुत बीसीए में बहुत खराब रहा, मतलब कैसे कैसे मैं पास हुआ, सिक्सटी परसेंट नंबर लाया।
बीसीए में अच्छा नहीं लगता है।
बट सर ऐसा हुआ कि मुझे एमसीए करना था उस समय, मुझे पता था बीसीए से मुझे जॉब नहीं मिलेगी, एमसीए करना है, और प्लस बीसीए से आपको जॉब टीसीएस में भी कहीं भी नहीं मिल सकता है। तो फिर मैंने एमसीए किया। तो एमसीए में सर क्या है कि आप एमसीए एनआईटी के थ्रू एमसीए कर सकते हैं, और उसमें एनआईटी में आप बीटेक वाले भी जाते हैं, एमटेक वाले भी जाते हैं, एमसीए वाले भी जाते हैं सर। तो वहां पे सारी कंपनी आती है जो बीटेक के लिए आती है, एमसीए के लिए ओपन होती है। तो आपके पास सेम अपॉर्चुनिटी है सर, तो आप दूसरे रास्ते से भी जा सकते हैं सर।
तो इसी रास्ते को अपनाया आपने और आज जो है इंफोसिस में काम कर रहे हैं, माइक्रोसॉफ्ट सॉरी।
माइक्रोसॉफ्ट में
तो अभी क्या है पैकेज, क्या है आपका?
मेरे पैकेज ठीक ठाक है सर, मतलब कंपनी वाले अलाउ नहीं करते हैं, बट बहुत अच्छा पैकेज है सर।
अच्छा, खुश हैं आप?
और जी सर, बहुत बहुत खुश हूँ सर। और सच बताऊं, मैं कभी सोचा भी नहीं था, मेरी मेरे ड्रीम कंपनी।
अच्छा, एक बताइए, तो एनआईटी आप गए हैं तो, तो वहाँ तो अंग्रेजी में पढ़ाई होती होगी, तो अंग्रेजी कैसे ठीक किया आपने?
जी सर,
आपको बोलते हैं कि अंग्रेजी आती ही नहीं थी आपको, अब पटना आए तो आपको अंग्रेजी नहीं आ रही थी।
सच बात सर, मैं को सच बताऊं, अगर मेरी अंग्रेजी बचपन से आती तो मैं डॉक्टर होता सर, क्योंकि मुझे अंग्रेजी नहीं आती तो मैं बायोलॉजी पढ़ना स्टार्ट किया। जब टेंथ में यहाँ आया तो जब इंग्लिश के डर से दो बार घर चला गया, फिर तीसरी बार जब आया वापस तो मैं बायोलॉजी लेने का सोचा, डॉक्टर बनने का सपना था, लेकिन बायोलॉजी में एक भी शब्द मुझे समझ में नहीं आ रहा। मैं सोचा चल मैथ ले लेता हूँ, कि मैथ में इंग्लिश तो होती नहीं है, मैथ पढ़ लेते हैं। तो फिर मैंने मैथ ले लिया सर। उसके बाद इंग्लिश बस कैसे कैसे करके मैथ ले लिया। और उसके बाद मैं जब एनआईटी में गया सर, फर्स्ट टाइम मैं इंग्लिश बोलना स्टार्ट किया सर, बहुत तकलीफ हुई। इंग्लिश में बहुत सारे चैलेंज, फर्स्ट ऑफ ऑल की ग्रामेटिकल मतलब स्पेलिंग रटना, एक्सेंट पे फोकस करना, बहुत सारी चीजें। तो मैं वही इंग्लिश मूवी देखना, नोवेल्स पढ़ना, और इसी से करके सर मैं बताऊं, इंग्लिश में कोई भी कम्युनिकेशन में सबसे बड़ी चीज होती है कॉन्फिडेंस। कॉन्फिडेंस मुझे तो ऐसा है सर, मुझे हजार एक लाख व्यक्ति के सामने खड़ा करो मैं बोल लूंगा, इतना अंदर कॉन्फिडेंस है, इन्फिनाइट कॉन्फिडेंस है।
पहले पहले था, पहले तो नहीं था।
पहले कॉन्फिडेंस नहीं था सर, जब मैं ये सब क्रिएट किया ना, जब से जब खुद ही मतलब रिजल्ट टर्न अराउंड हुआ, मुझे पता भी नहीं था कि मैं ऑल इंडिया में मेरी न्यूज पर फोटो आ सकती सब चीजें, तो मुझे अलग लेवल का कॉन्फिडेंस आ गया। मुझे लगा कि मैं कुछ भी कर सकता ऐसा मुझे ऐसा अंदर कॉन्फिडेंस है सर। तो उसके बाद से मुझे ऐसा लगता है सामने एक हो या एक लाख हो, मुझे बराबर ही लगता है सर। और कोई भी कम्युनिकेशन सर, कॉन्फिडेंस बहुत मैटर करता है सर।
बिल्कुल, और आप में वो अब कूट कूट के भरा हुआ है। तो संतोष जी आप आए स्टूडियो में, बहुत अच्छा लगा और आप एक प्रेरणा है नौजवानों के लिए जो पहली असफलता से ही घबरा जाते हैं और समझते हैं कि एक एक बात और भी है कि समझते हैं कि एंट्रेंस टेस्ट में पास नहीं किए इंजीनियरिंग के तो वो इंजीनियर नहीं बन सकते हैं, ऐसी बात भी नहीं है, उस और भी रास्ते हैं आपने बताई।
जी सर,
और एक चीज़ जो आपने अपने लिंक्डइन में लिखा है वो काफ़ी मुझे अच्छा लगा कि दुनिया आपको तब तक हरा नहीं सकती है जब तक आप खुद हार नहीं मान लेते।
जी सर, जी सर, जी सही बात है सर।
तो इन्होंने हार नहीं मानी और लगातार मेहनत करते रहे और आज इस मुकाम पर पहुंचे हैं कि लोग इनकी कहानियों को सुन रहे हैं और उससे इंस्पायर हो रहे हैं। तो आज के लिए बस इतना ही, तब तक के लिए नमस्कार।